मोदी सरकार ने तीन नए कृषि कानूनों को वापस लेने का फैसला कर तो लिया है, लेकिन जितने दिनों तक किसान आंदोलन चलता रहा, सोशल मीडिया पर उनके पक्ष और विपक्ष में लगातार लोगों ने तरह तरह की राय रखी। अब एक रिपोर्ट आई है जिसके मुताबिक कई फर्जी प्रोफाइल्स के जरिए किसान आंदोलन में हिस्सा लेने वाले सिखों के खिलाफ अपमानजनक अभियान चलाकर उन्हें बदनाम करने की कोशिश की गई। कवर स्टोरी में आज इसी की बात। सोशल मीडिया पर खुद को सिख धर्म का अनुयायी बताते हुए विभाजनकारी एजेंडा आगे बढ़ाने वाले फर्जी सोशल मीडिया प्रोफाइल्स के एक नेटवर्क का पर्दाफाश किया गया है। आज प्रकाशित हुए इस रिपोर्ट को बीबीसी के साथ साझा किया गया है। इस रिपोर्ट में उन 80 सोशल मीडिया प्रोफाइल्स की पहचान की गई है जिन्हें फर्जी होने की वजह से बंद कर दिया गया है। इस अभियान के तहत हिंदू राष्ट्रवाद और भारत सरकार के पक्ष को बढ़ावा देने के लिए फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम प्रोफाइल्स का इस्तेमाल किया गया। देखिए बीबीसी संवाददाता श्रुति मेनन और फ्लोरा का माइकल की रिपोर्ट।
किसान आंदोलन की ऐसी ही तस्वीरों और वीडियो के साथ सोशल मीडिया पर हजारों पोस्ट वायरल हुए। किसान सड़कों पर डटे रहे और कई लोग सोशल मीडिया पर अपनी राय बनाते रहे। लेकिन सोशल मीडिया पर आप जिन लोगों को पढ़ रहे थे, जिनके विचार शेयर कर रहे थे, मुमकिन है कि उनमें से कई वास्तव में इस दुनिया में हैं ही नहीं। यानी कि उनका अस्तित्व सिर्फ सोशल मीडिया पर है, फेक प्रोफाइल के रूप में। बीबीसी के साथ साझा की गई एक रिपोर्ट में खुलासा किया गया है कि फेक सोशल मीडिया प्रोफाइल की मदद से आंदोलन को बदनाम करने की कोशिश की गई। रिपोर्ट में 80 ऐसे ही फेक प्रोफाइल का जिक्र है जिन्हें अब बैन कर दिया गया है। ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर इन अकाउंट से हिंदू राष्ट्रवाद और सरकार के समर्थन में बातें लिखी गई। हालांकि इसका सरकार के साथ कोई सीधा लिंक साबित नहीं हो पाया है। बीबीसी ने इस पूरे मुद्दे पर सरकार का पक्ष जानना चाहा, लेकिन उनकी ओर से कोई जवाब फिलहाल नहीं मिला है। इन अकाउंट को कोई बॉट या मशीन नहीं, बल्कि गलत नामों के साथ कुछ लोग चला रहे थे। प्रोफाइल में सिख नामों का इस्तेमाल किया गया था, जो खुद को असली सिख बताते हैं। किसी विचार को बढ़ावा देने वाले पोस्ट में हैशटैग रियल सिख तो किसी को गलत बताने वाले पोस्ट में हैशटैग फेक सिख का इस्तेमाल किया गया। NGO centre for information resilience या सीआईआर की रिपोर्ट के मुताबिक अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर एक ही प्रोफाइल का इस्तेमाल किया गया। इनके नाम, तस्वीर, कवर फोटो सब एक ही थे और एक ही तरह के पोस्ट कर रहे थे। कई अकाउंटों में पंजाबी फिल्मों के कलाकारों की तस्वीरों का इस्तेमाल भी किया गया।
इस नेटवर्क का इस्तेमाल मुख्य तौर पर किसान आंदोलन और खालिस्तान आंदोलन पर बात करने के लिए किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक सिख स्वतंत्रता से जुड़े विचारों को चरमपंथी बताने और किसान आंदोलन को गलत ठहराने के लिए किया गया। दावा किया गया कि किसान आंदोलन को खालिस्तानी आतंकियों ने हाईजैक कर लिया है। कई अकाउंटों में दावा किया गया कि ब्रिटेन और कनाडा में रहने वाले सिख खालिस्तानी आंदोलन को बढ़ावा दे रहे हैं। इनके पोस्ट को कई इन्फ्लुएंसर्स ने शेयर किया और इन्हें कुछ खबरों में भी जगह दी गई।
कि ये इसकी निरपक्ष जांच करवाकर ये जो रिपोर्ट है, बहुत मेहनत की गई है ये इसमें, इस षड्यंत्र को नंगा करने के लिए और इसका पूरा मतलब जांच करने के बाद जो भी दोषी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए और इसको पब्लिक करना चाहिए। सभी लोगों को इस बात की जानकारी हो कि इसके पीछे कौन था।
ट्विटर ने इन अकाउंट्स को नियम के उल्लंघन के कारण सस्पेंड कर दिया है। मेटा ने भी फेसबुक और इंस्टाग्राम से अकाउंट हटा दिए हैं। ट्विटर के प्रवक्ता ने कहा, इस समय इस बात के सबूत नहीं है कि ये बड़े स्तर पर समन्वय के साथ किया गया है या एक ही व्यक्ति ने कई अकाउंट इस्तेमाल किए हैं या दूसरे तरीके से गलत प्रभाव डाला गया। वहीं मेटा के प्रवक्ता ने कहा कि अकाउंट के जरिए लोगों को अपने बारे में और अपनी सामग्री की लोकप्रियता को लेकर भ्रमित किया है और फेक अकाउंट का इस्तेमाल करके लोगों को स्पैम किया है और हमारी पकड़ से बचने की कोशिश की।
फेक अकाउंट की मदद से चलाई गई इस कैंपेन का लोगों पर कितना असर हुआ होगा और क्या ऐसे कैंपेन दूसरे मुद्दों पर भी चलाए जाते हैं? समझने के लिए बीबीसी संवाददाता शुभम किशोर ने बात की सोशल मीडिया expert Nikhil Pahwa से।
था, आपको क्या लगता है कि इनका पब्लिक ओपिनियन शेप करने में किसान आंदोलन को लेके क्या कोई मेजर रोल रहा होगा?
जो जो लोग किसानों को सपोर्ट करते थे वो भी कैंपेन चला रहे थे और जो अपोज करते थे वो भी कैंपेन चला रहे थे। अब फर्जी अकाउंट कौन से हैं, कैसे हैं, कैसे पाए गए हैं, उस पर क्लैरिटी हमें इतनी है नहीं।
कि क्या आपको इसके पीछे कोई बड़ा प्लान नजर आता है?
आजकल सोशल मीडिया पे रोज रोज इतना आउटरेज होता है, इतना गुस्सा दिखता है, इतनी कैंपेनिंग दिखती है कि ये तो <laughs> रोज रोज की बात है। ये अब इसके पीछे कौन था, किसने किया, कैसे किया, वो हमें अभी तक पता नहीं है। और जहाँ तक हमें बस इतना पता है कि ये एक एक तरफ का कैंपेन लड़ा जा रहा था और उसमें ये अकाउंट शामिल थे। तो बड़ा हाथ तो मैं इसमें कह नहीं सकता क्योंकि कोई उस चीज़ का प्रूफ नहीं है।
कई एक्टर एक्ट्रेसेस के पिक्चर्स यूज़ किए गए अकाउंट्स में, तो इनका इन्फ्लुएंस क्या होता है? क्योंकि लोगों को भी अब पता है कि कोई एक्टर एक्ट्रेस का अकाउंट ब्लू टिक होगा और अगर नहीं है तो शायद वो कोई और है।
हाँ देखिए, सबको तो ये इसकी समझ नहीं है कि ब्लू टिक क्या होता है, वेरीफाइड कौन है, पर इतना तो है कि अगर कोई फेमस एक्टर या एक्ट्रेस है, इतनी तो समझ ज़्यादातर लोगों को उनके अकाउंट देख देख के समझ तो आ जानी चाहिए कि आ, ये वही आ, लोग हैं कि नहीं हैं। आ, उसके आ, पर काफ़ी लोग जो इंटरनेट पे नए होते हैं उनको इन चीज़ों की समझ नहीं है।
इसके लिए सोशल मीडिया कंपनीज़ को कितना जिम्मेदार ठहराया जा सकता
देखिए, सोशल मीडिया कंपनीज़ की जवाबदेही तब बनती है जब उनको अगर बताया जाए कि आ, कि ये अकाउंट फेक है या फिर या फिर ये कुछ गलत काम कर रहे हैं या कुछ आ, अगर मैं फेक अकाउंट बनाऊं और मैं आ, किसी आ, मैं कोई कैंपेन चलाऊं किसी इशू पे, तो सोशल मीडिया कंपनी का क्या राइट है मेरा अकाउंट बंद करने का?
हम्म।
कोई नहीं है। पर अगर मैं किसी को धमका रहा हूँ, अगर मैं किसी को किसी की पर्सनल इंफॉर्मेशन पब्लिक कर रहा हूँ, अगर मैं किसी कानून का उल्लंघन कर रहा हूँ, तब सोशल मीडिया कंपनीज की जवाबदेही होती है।
हम्म।